नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हमने रीतिकाल के बारे में लगभग जो पहला इसका उपविभाजन किया जाता है रीतिबद्ध काल के तौर पर या जो रीतिबद्ध कवि हैं उनके तौर पर, वो वाले हमने पूरे के पूरे लेक्चर्स कर लिए हैं। रीतिबद्ध कवियों से रिलेटेड जितने भी हमारे रीतिबद्ध के प्रमुख कवि हैं उनको हमने अच्छे से discuss कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने कंप्लीट इसको discuss कर लिया है और इसका रीतिकाल का जो एट्थ पार्ट हम लेकर आज आए हैं, इसमें हम रीति सिद्ध जो प्रमुख कवि हैं बिहारी उनकी बात कर रहे हैं और इससे पहले हम अन्य जो रीति सिद्ध कवि हैं उनको पीछे वाले लेक्चर में कर लिया है। आज हम बिहारी से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको discuss करने जा रहे हैं। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देख लेते हैं बिहारी का जन्म और उनसे जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण बातें। तो यहाँ पर देखिए, बिहारी रीति सिद्ध के प्रमुख कवि हैं और रीति सिद्ध, रीतिबद्ध, रीतिमुक्त क्या है ये हमने पहले discuss कर लिया है। आप चाहें तो उन लेक्चर्स को एक बार देख सकते हैं। अगर हम बिहारी के जन्म की बात करें देखिए तो इनका जन्म पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु सोलह सौ तिरसठ ईस्वी के आसपास मानी जाती है। तो ये कई बार पूछा जाता है परीक्षा में, इनको आपको सीक्वेंस में लगाने को आ, जा, आ जाते हैं जो भी आपके रीतिकालीन कवि हैं तो इनके जन्म आपको और इनकी मृत्यु उतना ज़रूरी नहीं है जितना इनके जन्म को याद रखना बहुत ज़रूरी है। और इनके संबंध में जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि इनके जो आश्रयदाता थे देखिए ये जयपुर के महाराज जय सिंह थे और इनके गुरु थे नरहरि दास। तो महाराज जो जय सिंह थे उनके लिए इन्होंने पंक्तियाँ भी कही थी कि जो एक छोटी बच्ची पर वो आसक्त हो गए थे, छोटी रानी पर, है ना, और ज़्यादा ध्यान वो उन पर ही दे रहे थे, तो उनको समझाने के लिए उन्होंने जो पंक्ति कही थी, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास अही काल अली कली ही सुबंधियो आगे कौन हवाल। तो उसको बाद जो है राजा जय सिंह ने अपने राज्य की ओर ज़्यादा ध्यान दिया था, ना कि रानी की ओर। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है बिहारी के संबंध में। आगे देखिए इनके गुरु जो थे वो नरहरिदास थे और, और ये संप्रदाय में दीक्षित थे, निम्बारक संप्रदाय में। तो केशवदास के को इनका पिता माना जाता है और केशव दास भी जो कवि थे वो क्या थे, वो आपके निम्बारक संप्रदाय में थे। और यहाँ पर जो बिहारी हैं देखिए ये भी आपके निम्बारक संप्रदाय में ही दीक्षित रहे हैं। तो ये बिहारी के संबंध में कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इनके जन्म और उनके आश्रयदाता और इनके गुरु और इनका जो संप्रदाय था वे किस संप्रदाय में दीक्षित हुए थे। अगर हम इनके जन्म स्थान की बात करें तो देखिए इनका जो जन्म स्थान है ये गोविंदपुर में इनका जन्म स्थान माना जाता है। नेक्स्ट देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार क्या है कि बिहारी रसवादी हैं। तो देखिए हमने पहले भी रसवादी, ध्वनिवादी, अलंकारवादी कवियों के बारे में पढ़ लिया था कि कौन-कौन से हैं। आप चाहें तो एक बार फिर से लेक्चर्स को देख सकते हैं। और जो शुक्ल हैं वो मानते हैं कि ये रसवादी आचार्य, रसवादी कवि हैं, जबकि डॉक्टर नगेंद्र इन्हें ध्वनिवादी मानते हैं। तो दो बड़े आलोचक हैं, देखिए दोनों के बारे में पूछा जाता है कई बार कि किसने किसके संबंध में क्या चीज़ कही है। तो यहाँ पर जो रसवादी कहा है वो शुक्ल ने कहा है और नगेंद्र इन्हें ध्वनिवादी मानते हैं। ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बिहारी की जो प्रसिद्ध रचना है ये तो हम सब जानते हैं कि Bihari satsai है और यह इनकी प्रसिद्धि का आधार है। यह दोहा छंद में रचित है, ये चीज़ एक महत्वपूर्ण है। और इसकी भाषा क्या है, परिनिष्ठित ब्रज भाषा है। तो ये चीज़ क्या है, ये ज़्यादा ज़रूरी है बनस्पत किसके कि Bihari satsai. तो एकमात्र इनकी रचना है। और देखिए सतसई जैसे ही हम चुनते हैं तो हमें एक ही नाम प्रमुखता से याद आता है कि Bihari satsai. इतनी प्रसिद्धि किसकी है, Bihari satsai की मानी जाती है। तो Bihari satsai से पहले जो मैंने पहले भी कहा था आपको कि सतसई की परंपरा कहाँ से चली आ रही है, ये आपको पता होना चाहिए। हमने पीछे वाले लेक्चर में अच्छे से इसको discuss कर लिया है। तो ये थे बिहारी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें, इनके जन्म से लेकर के मृत्यु तक, और किसके आश्रय में रहे, किस संप्रदाय में रहे, और आलोचक इनको क्या मानते हैं, और कौन सी चीज़ इनके बारे में महत्वपूर्ण है। चलिए अब हम देख लेते हैं बिहारी के संबंध में कुछ एक महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर देखिए Bihari satsai पर तीन रचनाओं का सबसे अधिक प्रभाव माना जाता है। तो देखिए वो तीन रचनाएं कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहले आता है इसमें अमरूक शतक। तो अमरूक शतक किसकी रचना है, देखिए यह है आपके जो अमरूक थे संस्कृत की रचना है ये अमरूक शतक। ठीक है, अमरूक की जो अमरूक शतक है संस्कृत की रचना है, इसका प्रभाव किस पर है, आपका Bihari satsai पर देखने को मिलता है। पहली रचना ये है। दूसरी है गाथा सप्तशती। तो ये हालकृत है, हाल की रचना है, और हाल को जो क्या कहा जाता है, शालिवाहन भी कहा जाता है। ठीक है, और ये प्राकृत भाषा में लिखी गई रचना है और इसका प्रभाव भी बिहारी के ऊपर देखने को मिलता है गाथा सप्तशती का। तीसरी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए ये है आर्य सप्तशती। तो इसके जो आचार्य हैं गोवर्धनाचार्य, तो ये भी संस्कृत भाषा में लिखी गई महत्वपूर्ण रचना है। तो इन तीनों रचनाओं का प्रभाव माना जाता है Bihari satsai पर पड़ा है। तो हो सकता है परीक्षा में इस तरीके से पूछा जाए, इनमें से एक रचना दी जाए कि किस रचना का प्रभाव Bihari satsai पर पड़ा है, या तीनों दे दी जाए, या इस तरीके से पूछा जाए फिर चौथा की कौन सी इसमें नहीं है। तो हर तरीके से जिस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है वो हमें देखना जरूरी होता है। तो तीन महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, तीनों के बारे में आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी होना बहुत जरूरी है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए Bihari satsai के समस्त दोहों की संख्या कितनी मानी गई है, 719 मानी जाती है। लेकिन जगन्नाथ दास रत्नाकर इनके दोहों की संख्या कितनी मानते हैं, 713 मानते हैं। और जगन्नाथ दास रत्नाकर ने इनके ऊपर जो टीका लिखी है देखिए Bihari satsai के ऊपर बिहारी रत्नाकर, और वही टीका सबसे श्रेष्ठ टीका मानी जाती है Bihari satsai के ऊपर। हालांकि Bihari satsai के ऊपर बहुत ज़्यादा टीकाएं लिखी गई हैं रामचरितमानस के बाद, है ना। ये डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं कि रामचरितमानस के बाद अगर किसी रचना पर सबसे ज़्यादा टीकाएं लिखी गई हैं तो वो कौन है, वो Bihari satsai है। और इसी के चलते जो जगन्नाथ दास रत्नाकर है उनकी टीका को सर्वप्रमुख टीका माना जाता है, जो कि इस भाषा में देखिए हिंदी और खड़ी बोली में लिखी गई है। ठीक है, तो इसमें इन्होंने क्या माना है, ये मानते हैं कि इसमें 713 दोहे हैं, जबकि इसमें दोहों की संख्या कितनी मानी जाती है, 719। तो देखिए अगर विकल्प में 719 होगा तो आपको 719 करना है, अगर आपको 713 दिखे तो 713 करना है। दोनों दिखें तो कोई भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको इन दो के आसपास ही रहना है, इधर उधर नहीं जाना है। इसमें 600 दोहे श्रृंगारिक और शेष भक्ति के हैं। तो देखिए जो भी आपका Bihari satsai है ये एक श्रृंगारिक रचना है, ये हमें समझना पड़ेगा। और इसके अलावा जो 113 या 119 बचते हैं इसके अलावा वो क्या है, भक्ति, नीति और प्रशस्ति मूलक हैं। ठीक है, तो उसमें भक्ति के भी कुछ एक दोहे हैं, नीति के भी और प्रशंसा के भी, राजाओं के आश्रय आश्रयदाता के। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इसमें देखने को मिलती है। और अधिकतर इसमें जो भी ग्रंथ आपके दोहे हैं वो किसके हैं, श्रृंगारिक हैं, तो इसलिए इसको श्रृंगारिक कृति माना जाता है। ठीक है, जिसमें भावों की अभिव्यक्ति भी हुई है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो Bihari satsai के संबंध में है कि 713 और 719 दोहे हैं और 600 दोहे श्रृंगारिक, शेष भक्ति, नीति और प्रशस्ति मूलक रखे गए हैं। अगर हम Bihari satsai की बात करें तो देखिए ये मुक्तक काव्य है। तो आपने देखा भी होगा जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उनका कथन भी है ये बहुत ही महत्वपूर्ण कि यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक क्या है, एक चुना हुआ गुलदस्ता है। देखिए इसी के लिए इन्होंने क्या कहा है कि बिहारी क्या है, Bihari satsai क्या है, ये एक मुक्तक काव्य है। ठीक है, और मुक्तक काव्य क्या होता है ये हमने पहले discuss कर लिया था, आप चाहें तो एक बार पीछे के जो पुराने लेक्चर्स हैं हमारे उसमें हमने देखी हैं ये सारी चीज़ें। ठीक है, भारतेंदु ने बिहारी के कुछ दोहों पर कुंडलियां छंद की रचनाएं की हैं। तो देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र जो थे इन्होंने बिहारी के कुछ दोहों पर क्या किया है, कुंडलियां छंदों की भी रचना की है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किसने इनके दोहों पर कुंडलियां छंदों की रचना की है, तो वो है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो बिहारी के संबंध में कुछ और चीज़ें अब देख लेते हैं हम आगे। इसके बाद है देखिए जो नेक्स्ट महत्वपूर्ण बात है कि Bihari satsai पर रामचरितमानस के बाद सबसे अधिक टीकाएं लिखी गई हैं और इस संबंध में 50 से अधिक टीकाओं का उल्लेख मिलता है। तो देखिए बहुत ज़्यादा टीकाएं इसके संबंध में लिखी गई हैं और ये काम निरंतर तरीके से अभी भी चल रहा है। तो ये चीज़ भी क्या है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है बिहारी के संबंध में। ठीक है, और इसीलिए कहा जाता है कि बिहारी जो है, जो आपका रीति सिद्ध काव्य धारा है, इसके सबसे महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं, है ना। और इसकी जो प्रथम टीका लिखने वाले कवि हुए हैं देखिए Bihari satsai पर, तो वो किसने लिखी है, बिहारी के पुत्र कृष्णलाल कवि ने। तो ये भी कई बार हो सकता है कि पहली टीका Bihari satsai पर कौन सी लिखी गई थी पूछा जाए, तो पहली टीका है सबसे पहली कृष्णलाल कवि की, जो बिहारी के पुत्र थे। और इनकी टीका का नाम क्या था, देखिए कृष्णलाल की टीका। तो इन्होंने स्वैया छंद में ब्रज भाषा में लिखी है। तो ये चीज़ भी इसके बारे में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पहली अगर पूछी जाएगी तो किसकी होगी, कृष्णलाल कवि की।
अगर पूछा जाए कि सर्वप्रमुख कौन सी है तो सर्वप्रमुख होगी आपकी बिहारी रत्नाकर, जो जगन्नाथ दास रत्नाकर की है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपने बहुत ही ज़्यादा याद रखनी है क्योंकि महत्वपूर्ण क्या है, यही है। अगर हम अन्य टीकाओं की बात करें, देखिए अन्य कौन कौन सी टीकाएं हैं, किन किन कवियों ने लिखी हैं, तो इसमें सबसे पहले नाम आता है सुरती मिश्र, तो इनकी जो टीका है अमर चंद्रिका। ठीक है, तो अमर चंद्रिका देखिए ये क्या है, दोहा और छंद में विवेचन किया गया है इसमें। ठीक है, और लल्लू लाल की लाल चंद्रिका, तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ये ब्रज भाषा में गद्य में लिखी गई है। ठीक है, ये लाल चंद्रिका, ठीक है, लल्लू लाल की। अंबिका दत्त व्यास का जो टीका लिखी है इन्होंने इसके ऊपर, वो है बिहारी बिहार। तो बिहारी बिहार यह है रोला छंद में विवेचन मिलता है इसमें। देखिए ये चीज़ें आपने याद रखनी है, बिहारी बिहार में रोला छंद में, जबकि लाल चंद्रिका ब्रजभाषा में विवेचन है इसका, और जो सुरती मिश्र की अमर चंद्रिका है इसमें दोहा छंद में है। ठीक है, तीन है देखिए, एक में दोहा, एक में रोला और दूसरे में ब्रजभाषा में। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए पदम सिंह शर्मा, तो इनकी जो रचना है संजीवनी भाष्य, तो ये आपने याद रखना है। देखिए ये इनके नाम से थोड़ी सी भिन्न है। ठीक है, और जैसे बिहारी बिहार भी है, बाकी कभी जैसे सुरती मिश्र ने अमर चंद्रिका लिखी है, लल्लू लाल ने लाल चंद्रिका लिखी है, पदम सिंह ने क्या लिखी है, संजीवनी भाष्य। ठीक है, तो इसमें इसके विवेचन में क्या है देखिए, तुलनात्मक और जो आपकी तुलनात्मक प्रवृत्ति का प्रयोग इसमें देखने को मिलता है कि इसमें पदम सिंह शर्मा की टीका संजीवनी भाष्य में। अगर बात करें आनंदीलाल शर्मा की, तो आनंदीलाल शर्मा ने जो लिखी है देखिए फिरंगे सतसई, तो ये फारसी भाषा में लिखित है, फिरंगे सतसई फारसी भाषा में। रत्नाकर के बारे में मैंने पहले भी आपको कह दिया, और ये लिखी थी 1921 में। ठीक है, और प्रभुदयाल पांडे की जो टीका है देखिए इसके ऊपर, तो प्रभुदयाल पांडे की टीका शीर्षक से ही इन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में इसको लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये थी इनकी जो महत्वपूर्ण टीकाएं हैं, जो प्रमुख थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। और प्रभुदयाल पांडे की जो टीका है ये भी किसमें है, खड़ी बोली हिंदी में ही रचित है। और रत्नाकर की भाषा भी क्या है, खड़ी बोली हिंदी है, जगन्नाथ दास रत्नाकर की। और बिहारी रत्नाकर इनकी प्रमुख टीका मानी जाती है Bihari satsai के ऊपर। तो हो सकता है यहाँ से Bihari satsai के ऊपर लिखी गई टीकाओं में कौन सी महत्वपूर्ण है उसके बारे में पूछा जाए, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं Bihari satsai के संबंध में या बिहारी के संबंध में महत्वपूर्ण जो उक्तियां हैं, जो विद्वान हैं उन्होंने क्या कहा है बिहारी के लिए। देखिए सबसे पहले राधाचरण गोस्वामी क्या कहते हैं, इन्होंने इसे पीयूषवर्षी मेघ कहा है। किसको? बिहारी को। पीयूषवर्षी मेघ का मतलब क्या है कि पीयूष, पीयूष मतलब सो आपका अमृत, ठीक है, उसकी वर्षा करने वाले कवि हैं ये, ठीक है, बिहारी। तो हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए पीयूषवर्षी मेघ। और पीयूषवर्षी मेघ हमने पीछे रसखान के लिए भी कहा था कि किसने कहा है, वो आपको एक बार जाके जरूर देखना है, वहां पर भी उनको पीयूषवर्षी मेघ कहा गया है।
नेक्स्ट देखिए रेवरेंड एडविन ग्रीव्स, तो वो कहते हैं कि ये शब्दों का चतुर प्रयोक्ता मात्र है। ठीक है, चतुर प्रयोक्ता मतलब चतुराई से प्रयोग करने वाला, शब्दों को कहाँ पर किस शब्द का सही चयन करना है, ये चीज़ किसमें है, बिहारी में सही तरीके से है, ये मानते हैं रेवरेंड एडविन ग्रीव्स। ठीक है, तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पदम सिंह शर्मा इनके संबंध में कहते हैं, देखिए बिहारी के काव्य के संबंध में ये कहते हैं कि बिहारी का जो काव्य है वो शक्कर की रोटी है। तो ऐसी चीज़ें कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं कि बिहारी के काव्य को शक्कर की रोटी किसने कहा है, तो ये कहा है पदम सिंह शर्मा ने। जो पदम सिंह शर्मा है देखिए ये रीतिकालीन आलोचक माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यूरोप में Bihari satsai के समान कोई रचना नहीं है, ये जॉर्ज ग्रियर्सन कहते हैं। हालांकि हमने प्रारंभ में कहा था कि जो सातवां अध्याय है उसमें इन्होंने इसका वर्णन नहीं किया है, जो रीति काव्य नाम वहां पर दिया है। ठीक है, जो आपका जॉर्ज ग्रियर्सन है, लेकिन इन्होंने किसी अलग जगह इनका जिक्र किया हुआ है। तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पंक्ति है कि यूरोप में Bihari satsai के समान कोई भी रचना नहीं है, ये मानते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। क्लियर है। अब हम देख लेते हैं बिहारी के संबंध में आलोचकों के प्रमुख कथन कौन-कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल के ही कथन हैं और जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कथन है ये, क्योंकि कई बार परीक्षा में इनको पूछा गया है, चाहे आपका नेट की परीक्षा हो, चाहे आपकी कॉलेज की परीक्षा हो, है ना, कॉलेज कैडर की परीक्षा हो, या कुछ दूसरी हिंदी से रिलेटेड समझ आपकी परीक्षाएं हो, जैसे PGT हो गया, LT हो गया, वहाँ पर बिहारी से रिलेटेड प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। कई बार इनकी दोहों की संख्या पूछी जाती है, कई बार इनके कथनों के संबंध में कहा जाता है। तो यहाँ पर मैं मेनली आज आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जो कुछ अन्य हैं, बच्चन सिंह हो गया, चाहे विश्वनाथ त्रिपाठी हो गया, उनके कथन लेकर आया हूँ। जो डॉक्टर नगेंद्र के कथन है वो आज मैं किसी कारणवश इसमें नहीं रख पाया हूँ। आगे हम अगर वक्त मिलता है तो मैं आपको जो डॉक्टर नगेंद्र के महत्वपूर्ण कथन है बिहारी के संबंध में वो भी लेके आऊँगा। एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी या फिर आप चाहते हैं कि जो भी चीज़ हम अभी पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड आपने क्विज देना है या आपने फिर से रिकॉल करना है चीज़ों को, तो आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ हमारे जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हम जितने भी अभी हम चीज़ें discuss करते हैं उनको क्वेश्चन के जरिए फिर से करते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। यहाँ पर सबसे जो पहला कथन है देखिए ये है, श्रृंगार रस के ग्रंथों में जितनी ख्याति और जितना मान Bihari satsai का हुआ उतना और किसी का नहीं। इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न माना जाता है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये कहते हैं। तो देखिए श्रृंगार रस का ग्रंथ हमने पहले भी कहा कि 600 ग्रंथ श्रृंगार के हैं, तो स्वाभाविक है कि ये श्रृंगारिक कृति ही मानी जाएगी। और जितना मान सम्मान इसका हुआ है उतना किसी भी रचना का नहीं हुआ है। इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक रत्न माना जाता है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस रचना के लिए कहा है कि इसका दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न है, तो वो है Bihari satsai. और किसने कहा है? शुक्ल ने कहा है।
नेक्स्ट, ये तो हमने पहले ही आपको कह दिया कि यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। ये बात किसने कही है? ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही कही है हिंदी साहित्य के इतिहास में। इसके अलावा यहाँ पर जो तीन चार कथन ही मैं शुक्ल के रख रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे और परीक्षा में इससे पहले पूछे गए थे, लेकिन इसके अलावा और भी हिंदी साहित्य के इतिहास में आपको इनके संबंध में बातें मिल जाएंगी, आप चाहें तो उनको भी नोट डाउन कर सकते हैं। और दूसरे आपके पास जितने भी ग्रंथ हैं, बिहारी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है रीतिकालीन कवियों में, तो इसके संबंध में बहुत सारे विद्वान अलग अलग चीज़ें कहते हैं, वो आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर तीसरा जो कथन है देखिए शुक्ल का, वो कहते हैं कि बिहारी की जो व्यंजना है, शब्द व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके, यहाँ गलत हो गया है ये, इसको बिहारी की व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभावों के विधान में दिखाई देता है। तो ये तस हो गया है, यहाँ पर रस होना चाहिए था, है ना। बिहारी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभावों के विधान में दिखाई पड़ता है। तो ये कौन मानते हैं? ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि इनकी जो रस व्यंजना है उसका क्या है, वैभव उनके अनुभावों के विधान में दिखता है। ठीक है, तो ये शुक्ल के कथन थे। अब हम अन्य विद्वानों के कथन देख लेते हैं कि वो क्या कहते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जॉर्ज ग्रियर्सन है। देखिए, पूरे यूरोप में एक भी कवि बिहारी की बराबरी नहीं कर सकता। यूरोप में Bihari satsai के समक्ष कोई रचना प्राप्त नहीं होती। तो ये बात हमने पहले भी आपको बता दी थी कि पूरे यूरोप में सबसे श्रेष्ठ रचना माना जा, मानी जाती है Bihari satsai, ये मानते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। बिहारी जब काव्य रूढ़ियों की सहायता से वस्तु व्यंजना के लिए चमत्कार दिखाने लगते हैं तब वे केशवदास के बहुत समान लगते हैं। तो ये विश्वनाथ त्रिपाठी हिंदी साहित्य का जो सरल इतिहास है उसमें कहते हैं कि बिहारी जब क्या करते हैं, काव्य रूढ़ियों की सहायता से वस्तु व्यंजना के लिए चमत्कार दिखाने लगते हैं तो ऐसा लगता है मानो कि वो एक तरीके से केशवदास का ही अनुसरण कर रहे हों। तो ये विश्वनाथ त्रिपाठी का महत्वपूर्ण कथन है, इसके बारे में भी, भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और बिहारी इस काल के प्रतिनिधि कवि हैं। सामंती जीवन की जितनी विशेषताएं और वैविध्य बिहारी के काव्य में मिलते हैं उतने किसी अन्य कवि की रचनाओं में नहीं, ये मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह। ठीक है, तो बच्चन सिंह के कथन भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं ugc net की परीक्षा के लिए, कई बार इनसे भी प्रश्न पूछा जाता है। तो ये मानते हैं कि बिहारी क्या है, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि हैं और जीवन, सामंती जो जीवन है, जो हमने रीतिकालीन विशेषताओं में पढ़ा था कि वहाँ पर सामंतों का जो प्रभाव था, ठीक है, सामंती व्यवस्था का जो प्रभाव रहा है आपके रीतिकाल के समय, तो जितनी विशेषताएं और वैविध्य बिहारी के काव्य में मिलती हैं सामंती जीवन की, है ना, उतने हमें किसी अन्य विशेषता में नहीं मिलती, अब अन्य कवि की रचना में नहीं मिलती, ये मानते हैं बच्चन सिंह। आगे देखिए, इसके संबंध में और विद्वानों के कथन हैं। बच्चन सिंह ही आगे कहते हैं कि बिहारी अकेले कवि हैं जिन्होंने ग्रामीण संस्कृति के विरुद्ध घृणा की अभिव्यक्ति की है। ठीक है, ग्रामीण संस्कृति की क्या की है उन्होंने, घृणा की अभिव्यक्ति की है। ये बात किसने मानी है? ये मानी है डॉक्टर बच्चन सिंह ने ही। हिंदी साहित्य का जो दूसरा इतिहास इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है उसमें इन्होंने ये बात कही है।
नेक्स्ट है देखिए कि भावों की जो बहुत उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता, भावों का जो उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता, कविता उनकी श्रृंगारी है, पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे ही रह जाती हैं। ये बात किसने कही है? ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही है। तो शुक्ल, विश्वनाथ त्रिपाठी और बच्चन सिंह और ग्रियर्सन इनके संबंध में क्या कहते हैं कि हमने अभी discuss कर लिया था। हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर नगेंद्र इनके संबंध में जो कथन कहते हैं वो आज मैं किसी कारणवश आपके बीच में नहीं ले पाया हूँ, समय के अभाव के चलते या थोड़ा सा अपनी व्यवस्थ व्यस्तता के चलते। तो मैं कोशिश करूँगा कि आगे वाले लेक्चर में या कुछ एक लेक्चर ऐसा निकाल के कि जहाँ पर जितने भी आपके रीतिकाल के महत्वपूर्ण जो कवि हैं उनके संबंध में अलग अलग विद्वानों के क्या क्या कथन हैं वहाँ पर हम इनको अच्छे से इंक्लूड कर लेंगे। तो ये थे बिहारी के संबंध में अलग अलग विद्वानों के अलग अलग कथन। इसके अलावा देखिए बिहारी को आपका रीतिकाल का सबसे श्रेष्ठ कवि माना जाता है और इनका जो समय है मुगल शासन के वैभव के काल माना जाता है। इनका जो समय है कि मुगलों के जो वैभव का काल है और अकबर के शासन के अंतिम दिनों से लेकर के ये औरंगजेब के शासनकाल के शुरुआती दिनों तक उनका जीवन काल फैला है। ये चीज़ भी इनके संबंध में ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए बिहारी के संबंध में एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि मिश्र बंधुओं ने जो देव बड़े की बिहारी बहस हुई है उसमें बिहारी को उन्होंने कवि के रूप में स्वीकार नहीं किया है। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बिहारी को जो मिश्र बंधु हैं वो क्या मानते हैं, उन्होंने इन्हें आपका जो कवि स्वीकार नहीं किया है मिश्र बंधुओं ने। तो इसको भी आपने याद रखना है। और बिहारी की जो ऊहात्मक उक्तियां हैं उस पर फारसी कविता का प्रभाव देखने को मिलता है। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें थी किसके संबंध में, बिहारी के संबंध में जो जो भी महत्वपूर्ण बातें थी वो मैंने आपको आपके बीच में रख दी हैं। I hope आप सब लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि कुछ एक चीज़ें मुझसे छूट गई हैं या बिहारी के संबंध में आपके पास कोई और ज़्यादा जानकारी है तो आप वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।